नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको Symmetric group की प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। आज हम बात करेंगे inversion बाय द permutation. तो यहाँ पे पहले हम डेफिनेशन देख लेते हैं। Let F belongs to Sn and the first row written in the natural order. यानी अगर कोई साइकिल दे रखा हो, जैसे यहाँ पे टू फोर वन, अगर ये हमारा एस फोर में दे रखा हो तो हम क्या करेंगे, इसको इस फॉर्म में लिखेंगे, यानी कि वन टू थ्री फोर पहले लिख लेंगे, फिर सबकी इमेज देखेंगे। तो यहाँ पे वन की इमेज क्या है टू, और टू की इमेज क्या है, टू की इमेज हमारी इधर आएगी फोर, और थ्री की इमेज थ्री रहेगी, फोर की इमेज वन। ठीक है, तो पहले हम इस तरह से लिखेंगे। कभी भी अगर हमें permutation दिया रहेगा तो उसको हम इस तरह से लिखेंगे। Then inversion by I, that is inversion of I is equals to क्या होगा, number of symbols right to F I and less than F I. F I क्या है हमारा, जैसे यहाँ पे ये वन है ना, तो एफ वन क्या है हमारा टू, यहाँ पे ये क्या है टू, तो एफ टू हमारा क्या होगा फोर। तो अगर हम इसका inversion देखें तो क्या आएगा हमारा, देखो यहाँ पे क्या कहता है, number of symbols right to F I. जैसे यहाँ पे एफ वन की अगर हम बात करें तो ये टू है, तो टू के राइट में कितने सिम्बल्स हैं, तीन सिम्बल्स हैं। लेकिन आगे यहाँ पर ये भी कह रहा है कि F I and less than F I, यानी टू से लेस देन होना चाहिए। तो इधर तीन सिंबल है लेकिन है कितने लेस देन, सिर्फ एक है। ठीक है, तो यहाँ पे inversion ऑफ आई क्या आ जाएगा, यानी inversion ऑफ वन जो है वो आ जाएगा वन। अब सिमिलरली यहाँ पे अगर हम टू की बात करें तो यहाँ पे ये एफ टू है, ठीक है, एफ टू के राइट में कितने हैं, एक दो, और इससे छोटे कितने हैं, तीन एक, दोनों ही छोटे हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि inversion ऑफ टू ये हमारा क्या आ जाएगा टू। इस तरह से inversion ऑफ थ्री अगर हम देखेंगे तो वन आएगा, और inversion ऑफ फोर देखेंगे तो वन आएगा। Inversion ऑफ फोर अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे ये एफ फोर है, इसके राइट में कुछ भी नहीं है, तो inversion ऑफ फोर जो है वो ज़ीरो आएगा, ज़ीरो भी आ सकता है, and less than F I. और इसको हम टोटल जो सम करते हैं ना, ये जो inversion ऑफ वन आया, inversion of two, inversion of three, inversion of four, इन सब का सम जो करेंगे तो वो आएगा inversion ऑफ एफ। तो इस तरह से हम inversion फाइंड आउट करते हैं। तो यहाँ पे एक और एग्जांपल देख लेते हैं। हमने यहाँ पे एफ लिया two four five three one six, किस में लिया हमने, एस सिक्स में। अब यहाँ पे देखो डिसजॉइंट साइकिल है, क्योंकि यहाँ पे टू है, यहाँ पे टू नहीं है, यहाँ पे फोर है, यहाँ पे फोर नहीं है, यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे फाइव नहीं है, तो डिसजॉइंट साइकिल है। इसको अगर हम लिखेंगे तो नेचुरल ऑर्डर में, तो पहले हम क्या करते हैं, ऊपर नेचुरल नेचुरल ऑर्डर लिख लेंगे one two three four five six. अब वन की इमेज क्या है हमारी, ऐसे देखते हैं, वन की इमेज अगली वाली होती है सिक्स, तो ये सिक्स हो जाएगी। टू की इमेज क्या है फोर, तो यहाँ पे ये फोर हो जाएगा। थ्री की इमेज क्या है वन, तो यहाँ पे ये वन है। फोर की इमेज क्या है फाइव, तो ये फाइव है। फाइव की इमेज क्या है, यहाँ पे वापस आ जाएंगे टू है। सिक्स की इमेज थ्री, ठीक है। तो इस तरह से हमने लिख लिया। अब अगर हम inversion ऑफ वन देखें तो यहाँ पे एफ वन क्या आएगा हमारा सिक्स, इसके राइट में कितने सिंबल्स हैं, एक दो तीन चार पाँच, और सारे ही सिक्स से छोटे हैं, तो इसका मतलब इसका inversion क्या आएगा फाइव। अगर हम इसकी बात करें inversion ऑफ टू की, तो ये क्या है हमारा एफ टू फोर है, राइट में कितने एलिमेंट हैं, एक दो तीन चार। अब यहाँ पे फोर से जो है ये ग्रेटर है फाइव, तो इसको हम हटा देंगे तो कितने बचेंगे, एक दो तीन, तो inversion ऑफ टू आ जाएगा थ्री। Inversion ऑफ फोर, इसका जो है एफ फोर क्या है हमारा फाइव, इसके राइट में कितने एलिमेंट्स हैं टू थ्री, और दोनों ही फाइव से छोटे हैं, तो इसका मतलब inversion ऑफ फोर जो है वो हमारा टू आ जाएगा। सिमिलरली inversion ऑफ फाइव अगर हम देखेंगे तो ये टू है और इसके राइट में एक ही एलिमेंट है, वो भी टू से बड़ा है, तो इसका मतलब inversion क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। और inversion सिक्स चूँकि यहाँ पे थ्री है, थ्री के राइट में कोई एलिमेंट नहीं है तो ज़ीरो हो जाएगा। और इसका सम करेंगे तो inversion ऑफ एफ निकल आएगा, वो होगा हमारा टेन। अब inversion का हमारा inversion का हमारा फ़ायदा क्या होता है कि हम इससे signature फाइंड आउट कर सकते हैं। तो signature ऑफ एफ क्या आएगा हमारा, माइनस वन की पावर inversion ऑफ एफ, ठीक है। तो यहाँ पे inversion ऑफ एफ क्या है हमारा टेन, तो ये हमारा हो जाएगा वन। तो इसका मतलब इस एफ का जो है signature क्या है हमारा वन है। Signature फाइंड आउट करने का हम और भी तरीके जानते हैं, इसको हम ट्रांसपोजिशन में लिख के भी फाइंड आउट करते हैं। लास्ट लेक्चर में हमने inversion के बारे में बात किया थी, अगर आपको नहीं मालूम inversion बता रहा हूँ मैं, signature की बात कर रहा हूँ। Signature के बारे में अगर आपको नहीं आइडिया है तो मेरे लास्ट लेक्चर्स देखें, दो लेक्चर पे हमने पूरा कंप्लीट जो है signature के बारे में बात की है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।